हेई एवरिवान वेलकम इन सोनी एजुकेशनल कोचिंग सेंटर टूड़े वी आज़ूइंग आवर चैक्टर नमबर फिफ्टीन फादर ओफ इंडियन नुकलियर प्रोग्राम नुकलियर प्रोग्राम के पिता के रूप में किसको जाना जाता है डॉक्टर होमी जहांगीर भाबा को जाना जाता है डॉक्टर होमी जहांगीर भाबा को जाना जाता है डॉक्टर होमी जहांगीर भाबा वोज आ ग्रेट विजनरी एंड साइंटिस्ट वो क्या थे एक दू प्रगूत राश्टर के रूप में उभारा था कि उन्होंने नुक्लियर पावर प्रोग्राम में अपना कितना योगदान दिया आईए हम उनके जीवन के बारे में पढ़ते हैं डोक्टर होमी जांगीर भाबा इज मोस्टली नोन एज दा चीफ आर्केटेक्ट ओफ इंडिया ज नुक्लियर प्रोग्राम डोक्टर होमी जांगीर भाबा को मोस्टली मिन्स ज्यादा तर जाना जाता है किसके रूप में परमानु कारियकरम नुप्लियर पर्रगान एज परमाणो कारियकरम के मुख्य सिलबकार के रूप में आर्किटेक्ट होता है सिलबकार के रूप में जाना जाता है He was a man of vision, वो एक दूरदर्शी व्यक्ति थे and campaigned ceaselessly for more resources for research और वो क्या करते थे अनुसंदान के लिए अत्यदिक साधन जैसे और संसाधनों को वो जोड सके इसके लिए वो अभियान चलाते रहते थे He had established the two great research institutions, उन्होंने दो research institutions स्थापित किये थे namely the Tata Institution of Fundamental Research, उसका नाम था Tata Institute of Fundamental Research जिसको TIFR के नाम से जाना जाता है and the Atomic Energy Establishment at Trombe, ये दोनों institute कहां लगाए थे उन्होंने Trombe में लगाए थे which after his death, जब उनकी death हो जाती है, was renamed as the Baba Atomic Research Center तो उसका नाम बदल कर भाबा के नाम पे रख दिया जाता है, Baba Atomic Research Center He was born in Bombay, now Mumbai, वो Bombay में पैदा हुए थे, जो अब मुंबई के नाम से जाना जाता है on 30th October 1999 को in a Parsi family, किस में हुआ था एक Parsi परिवार में हुआ था through जिसके मादम से which he was related to उनका संबन किसे था, उनका संबन था दिंसा मानेक जी पैटिट His father was, जहांगीर होर मुस्ट जी भाबा उनके पिता जी का नाम था, जहांगीर होर मुस्ट जी a well-known lawyer, वो एक वकील थे and his mother was Mehran और उनकी मा का नाम था, Mehran भाबा's primary education took place in Bombay भाबा की जो primary education थी, वो कहां हुई थी, वो Bombay में हुई थी after studying at the Cacadal School Elphinstone College and the Royal Institute of Science in Bombay his parents sent him to Cambridge उन्होंने अपनी जो पढ़ाई थी, वो Bombay में स्टार्ट की थी उन्होंने Cacadal School था, वहां से पढ़ने के बाद Elphinstone College और उसके बाद Royal Institute में Science में उन्होंने Bombay के अंदर ही study की अपनी his parents sent him, उसके माता-पिता नों उसे भेज दिया था कहां Cambridge में England for higher studies उसके माता-पिता चाहते थे कि वो एक Engineer course करें, इंजीनियर बन जाए वो they are to become an engineer की वहां जाकर वो Engineer बने and then work in the Tata Iron and Steel Company at Jamshedpur की वहां से engineering करने के वाद वो Tata Iron Steel Company है जमshedpur में, उसके अंदर वो Engineer के तोर पे काम करें बट भाबा वाज more keen on becoming a physicist लेकिन वो क्या बनना चाहते थे, एक physicist बनना चाहते थे भोती की विज्ञान पढ़ना चाहते थे वो तो Even actually, he and his parents reached a compromise आंत में वहे और उसके माता-पिता एक समझोते पर पहुन जाते हैं they said उन्होंने कहा that if he obtained a first division in physics his father would finance further studies उसके माता-पिता ने क्या का था कि अगर वो physics के अंदर भोती की के अंदर क्या कर लेते हैं first division प्राप्ट कर लेते हैं तो आगे की पढ़ाई के लिए वो उसे finance कर देंगे कि उसके लिए वो पैसा दे देंगे डोक्टर भाबा obtained a first division and began to work in theoretical physics अब डोक्टर भाबा ने क्या किया first division प्राप्ट की और theoretical physics के रूप में उन्होंने काम means उसको बोलते हैं सैथांतिक भोतीकी के रूप में काम करना शुरू कर दिया he was a hard working and brilliant student वो बहुत ज़्यादा कड़ी मेहनत करने वाले और brilliant student थे and received the prestigious Newton scholarship और उन्हें क्या मिल गई थी एक चातरवर्ती मिल गई थी परतिष्टी न्यूटन चातरवर्ती जिसको जाना जाता है he got his PhD degree from Cambridge University and joined the faculty as a professor there उन्होंने Cambridge University से ही अपनी PhD की पढ़ाई को पूरा किया और वहां पर प्रोफेसर के रूप में उन्होंने काम करना शुरू कर दिया he was a very good artist वो एक बहुत अच्छे कलाकार थे and a music lover और उनको music भी बहुत पसंद था he conducted an orchestra also when he was in Britain वो एक orchestra भी चलाते थे जब वो बितन में थे he was a true lover of trees वो पेडों के भी बहुत सचे प्रेमी थे and did everything under his power to protect them और वो जितना उनसे बन सकता था उनकी protection के लिए वो अपनी power का यूज करते थे when dr. भाबा वो जिन इंडिया जब dr. भाबा इंडिया में थे on a holiday वो छुटियों में यहां पर आये हुए थे world war second broke out तो उस टाइम में क्या हो जाता है दिवते विशवयुद सुरू हो जाता है as he could not return to Cambridge और वो वापिस Cambridge नहीं जा पाते हैं he accepted the post of reader in theoretical physics at the Indian Institute of Science in Bangalore और वो क्या कर लेते हैं बैंगलोर के अंदर भारतिय विज्यान संस्थान में सैधांतिक वोतिकी के पाठक के रूप में वो यहां पर रहने लग जाते हैं मिंस वहां काम करना शुरू कर देते हैं the next five years अगले पांस सालों तक 1942-45 were very fruitful for Dr. Homie भाबा और 1940 से लेके 1945 तक का जो टाइम था उनके लिए बहुत ही fruitful मिंस बहुत ज़्यादा फल्द आई था he was elected fellow of the royal society वो elected में होता है चुना जाना वो चुने गए थे किसके अंदर royal society के अंदर लेंडन में in 1941 में he was only 31 year old वो केवल 31 साल के थे दा यंगस्ट फैलो सो फार elected जो अपनी यू आवस्था में elected हुए थे मिंस वहाँ पर चुने गए थे इन 1944 वेन ही रोट तो सर सोरब सकलतवाला उन्होंने 1944 में जब सोरब सकलतवाला को एक लेटर लिखा था chairman of the sir दोरब जी टाटा trust that was the first step which dr भाबा तुक in the establishment of the Tata Institute of Fundamental Research and the Atomic Energy Commission उन्होंने क्या किया था उन्होंने sir सोरब सकलतवाला को एक पत्तर लिखा जो chairman थे किसके sir दोरब जी टाटा trust की उन्होंने पहला अपना कदम उठाया था वो क्या स्थापित करना चाहते थे Tata Institute of Fundamental Research और Atomic Energy Commission स्थापित करना चाहते थे he requested उन्होंने request की प्रातना की that a school of research in theoretical and experimental physics be founded in India with special reference to cosmic rage and nuclear physics उन्होंने अनुरोध किया था कि जो उसमेसिक केड़ने होती है और पर्माणू भोतिकी के विशे संदर में सैधानतिक और प्रायोगिक भोतिकी में अनुसंधान के एक स्कूल की स्थापना कहां की जाए इंडिया की अंदर भी की जाए इन 1948 दा एतोमिक एनर्जी कमिशन वोज फांडिड एंड डोक्टर होमी भाबा वोज अपोइंटिड एज दा चेयर्मेन ओफ दा कमिशन 1928 में परमाणू उर्जा आयोग की स्थापना की जाती है जिसमें डोक्टर होमी जांगीर भाबा को क्या बनाया जाता है चेयर्मेन बनाया जाता है उनका In 1952, 1952 में दा टाटा इंस्टीट ओफ फंडामेंटल लिसर्च वोज इनोग्रेटिड इनोग्रेटिड होता है उसका उधगातन करना 1952 के अंदर क्या हुआ था टाटा इस्टीट फंडामेंटल लिसर्च का उधगातन हुआ था In 1954, डोक्टर भाबाज गोट पदम भुषण 1954 में डोक्टर भाबा को पदम भुषण मिला The Atomic Energy Center was set up at Trombie Atomic Energy Center स्थापित किया गया Trombie में and on 4th August 1956, the first Indian built reactor अपसरा बिकम क्रिटिकल कि उन्होंने 4 अगस्ट 1956 को पहला भारतिय निर्मित रियक्टर अपसरा बनाया था जो क्या हो गया था बहुत ज़्यादा क्रिटिकल हो गया था The Tarapur Nuclear Power Plant was set up in 1963 with his effort उनके effort के काण 1963 में Tarapur Nuclear Power Plant स्थापित किया गया था He was a firm believer that the progress and advancement of a country with big industries and progress in the field of science and technology will need more power उनका ये दर्ड विश्वास था कि जो बड़े उधोगों वाले देश की जो परगती होती है और जो उन्ती होती है और परद्योकी के छेतर में परगती के लिए अधिक आशकता की जरूर्थ होती है Keeping this in mind इस चीज़ को वो अपने हमेशा माइंड में रखते थे The Progress of Establishing Many Nuclear Power Plant Begin और अब उन्होंने धीरे धीरे करके बहुत सारे Nuclear Power Plant को लगाना सुरू कर दिया इन राजस्थान, राजस्थान में राना परताप सागर एंड इन साउथ कलपकम Nuclear Power Plant वर Established उन्होंने राजस्थान में भी और साउथ में भी दो Power Plant स्थापित किये Later on इसके बाद इन उत्तरपरदेश नरोरा Nuclear Power Plant was Established और उन्होंने डोक्टर भाबास विजन एंड हाड वर्क ब्रोट इंडिया एट पर with other countries of the world having nuclear power programs डोक्टर भाबा की दूर दर्शिता और कड़ी महनत के कांड ही भारत को उन्होंने दूसरे देशों के ब्राबर लाकर खड़ा कर दिया on 24th January 1966, 24 January 1966, when he was going to Vienna to attend a meeting वो एक meeting को attend करने के लिए Vienna जा रहे थे of the International Atomic Energy Agency जो meeting किसके उपर थी? अंतर राष्ट्रिय परमानू उर्जा अजैन्सी पे जो meeting हो रही थी उसको attend करने के लिए Vienna जा रहे थे He died in an air crash over Mount Blanc और वहाँ पे क्या होता है? Mount Blanc के अंदर एक हवाईजाज दुरगटना में air crash means हवाईजाज दुरगटना हो जाती है और वो expire हो जाती है The entire nation was turned at the sudden and premature loss of this great visionary और पूरा भारत क्या हो जाता है? बहुत ही ज़्यादा स्थभ हैरान हो जाता है कि इतने महान दूरदर्शी इंसान की अचानक से मिर्ति हो जाती है As a tribute to this great scientist इस महान वेग्यानी को tribute करने के लिए means इसको सर्धानजली के रूप में The Atomic Energy Establishment Act Trombe was renamed और इसी के कान जो Atomic Energy Establishment थी Trombe में उसका नाम बदल दिया जाता है दुबारा नाम रखा जाता है As the Bhava Atomic Research Center Now we are doing exercise और exercise में हम सबसे पहले देखते हैं TIFR was established by Dr. Homie Jhangir Bhava Dr. Bhava was born in Bombay on 30th October 1999 Dr. Bhava acquired his higher education from Cambridge Dr. Bhava was elected fellow of the Royal Society Fill in the blanks In 1944, Dr. Bhava wrote to Sir Saurabshaklatwala for a research school In 1948, the Atomic Energy Commission was founded In 1952, the TIFR research was inaugurated In 1954, Dr. Bhava got Padambhusan The Tarapur Nuclear Power Plant was set up in 1963 Dr. Bhava vision and hard work brought India at par with other countries of the world having nuclear power programs Next is match the following 24th January 1966 Death 1940-45 Fruitful Years 30th October 1999 Bhava was born Jahangir Hormosji Bhava Bhava's father and Mehran Bhava's mother Next has state true or false Dr. Bhava obtained the second division in physics False Dr. Bhava is the father of Indian nuclear program True Dr. Bhava got Padambhusan in 1948 False Dr. Bhava acquired his primary education in Bombay True Dr. Bhava accepted a post of reader in the Nuclear Institute of Science True True Answer the following questions When and where was Dr. Bhava born? Bhava was born in Bombay on October 30, 1999 in a Parsi family Next is how and where did Dr. Bhava complete his education? Dr. Bhava took his primary education in Bombay After studying at Cathedral School, Elphinstone College and the Royal Institute of Science in Bombay He took his higher studies from Cambridge, England Next have briefly described Dr. Bhava's achievement from 1940-63 Bhava was elected fellow of the Royal Society London in 1941 In 1948, he was chairman of Atomic Energy Commission In 1952, he inaugurated Tata Institute of Fundamental Research In 1954, he got Padambhusan In 1956, Atomic Research Centre was set up at Trombay In 1963, in 1963 with his efforts, Tarapur Nuclear Plant was set up Next is Neemda Institute established by Dr. Bhava The Institute established by Bhava The Institute established by Bhava are Tata Institute of Fundamental Research Atomic Research Centre was set up by Trombay Tarapur Nuclear Plant, Nuclear Plant at Rana Pratapashagar, Rajasthan Kalapakam in South and the Uttar Pradesh Narora Nuclear Plant Next is how did Dr. Bhava hard work bring India at per with other countries Since Bhava established many nuclear plants, so his vision and hard work brought India at per with other countries Next is your grammatical portion Here is a list of some words related to various branches of education Here is a list of different branches of education Here has a list of different branches of science Here is which branches of science Here is which branches of science And which branches of history Here is the last branches of masterpieces Collage, canvas, frame, anarchy All these branches come from art Here is where there is history Here is where you are from science Here is a list of science Next step काता है look into a dictionary and find out the meaning of the following word physicist क्या होता है the scientific study for such as light sound and heat next है campaign to take a part in a plant series of activities in order to make something happen next है atomic energy the energy that is produced when an autumn is split next है nuclear power electric or motive power generated by a nuclear reactor next आपका आता है phrase phrase क्या होते है phrase आपका होता है a group of words शब्दों का एक ऐसा summary जिसके अनदर आपको meaning तो मिलेगा बट वो आपको complete meaning नहीं देगा जैसे यहां पर आपको एक्जांपल दिया गया है इंदा कार अब इंदा कार में क्या चीज है कार में just on this table इस मेज पर, क्या चीज है इस मेज पर, यहां हमें ये तो पता लग रहा है कि इस मेज पर, बट हमें ये पता नहीं लग रहा है कि वो इस मेज पर क्या है, तो इसी तरीके से आपको यहां पर pick out the phrase in the given sentence, यहां पर आपको phrase दिये गई हैं और जिनको आपको अलग करना है, बता आना है कि कौन सा है phrase, first में है in the park, in the cradle, in the meeting, across the middle, at parking, or on the road, इसके बाद आता है noun phrase, noun phrase क्या होता है, noun phrase होता है, a phrase, group of words that work as a noun, जो noun के तोर पे काम करता है, यहाँ पे हमें पहला दे रखा है, she tried to, वो कोशिश करिये कि she's key, come first in class, the prime minister is idealistic personality, to pass an IAS exam is not an easy task, watching movie makes me sleepy, my mother saw a snake, do you want a piece of apple? next आता है आपका adjective, और adjective आपको बहुत अच्छे से पता है, क्या होते हैं, जो noun और pronoun की विशेश्ता हमें शो करते हैं, जिससे यहाँ पे हमें दे रखा है, she has lost her lemon yellow dress, कि उसकी dress तो है, बट किस कलर की है, lemon yellow, next है, he bought a necklace made of gold, उसने necklace तो खरीदा, पर कैसा था, made of gold, he drew the flag of India, उसने क्या किया, लहराया किसको, the flag of India, a bird in hand is worth two in the bush, यहाँ पे जो आपका adjective phrase है, वो है, worth two in the bush, you are a man of great promise, और यहाँ पे क्या है, a man of great, कि इंसान तो है, पर कैसा, great promise, इसके बाद आता है, listen to the paragraph and answer the following question, who was Thomas Elva Edison, an American inventor and businessman, वो क्या थे, American inventor थे, मतलब खोज करने वाले थे और एक businessman भी थे, when was Thomas Elva Edison born, February 11, 1847, in which field did he invent device, electric power, generation, mass communication and sound recorder, to which nation did Thomas belong to, मुजीरिस ओन्दा केरला कोश्ट, इसके बाद आता है आपका writing skill, यहाँ पे आपको, APG Abdul Klum की picture दी गई है, जिससे related आपको लिखना है, APG Abdul Klum has been a great scientist of India, he has also served as the 11th Indian president, he does come to know as the missile man of India, for his work on the development of ballistic missile and launch vehicle technology, इसके बाद आता है आपकी activity, activity में आपको यहाँ पे यह बताना है, कि यह जो चीजें हैं, इनके inventor कौन है, यह है आपका computer, computer बनाया था Charles Bevez ने, इसके बाद laptop, laptop बनाया था आपका, Bill Moses, इसके बाद mobile, Martin और Cooper, और यह आपका है Thomas Edison, Elva का बनाया हुआ, यह है आपका chapter,